नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेडिकल गुरूप चनल पर आजम सोलीटेन 5MG टाबलेट के बारे में पूरी जान कर लेने वाले है सोलीटेन 5MG टाबलेट का मुक्यतोव योग अनियंद्रित पेशाफ की समस्चा दूर करने के लिए किया जाता है आई एए इस टाबलेट के बारे में आदिक विस्तार से जानते है यह टाबलेट कैसे काम करती है, कहा इस्तिमाल होती है इस टाबलेट की क्या बेनिफिट से, क्या साइट पेक से इस टाबलेट से जुड़े सभी सावलो के जावाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को आखितक जरूर देखे Sun Pharmaceutical Company की 10 टाबलेट की यह स्ट्रिप आपको 320 रुपए में किसी भी Medical Stores पे आशनी से मिल जाएगी बात करते हैं इस टाबलेट में मौझूद कंटेंड के बारे में Soli 10 5MG टाबलेट में Soli Phenacin Succinate IP 5MG यह कंटेंड समयुष्ट है इसमें मौझूद Soli Phenacin यह यह एक Anti-Muceric है यह लगातार, ततकाल या अनियनतित पेशाब को रोकने के लिए मुतराशे की मास पेशो को आराम देके काम करता है बात करते हैं इस टाबलेट के उज़िस की डॉक्टर इसे किनकी समश्य में इस्तमाल करते हैं इसका उपयोग मुतर असायम बिता की समश्या दूर करने की लिए किया जाता है और साथी अतिसक्री ये मुतराशे, इसे हम Overactive मुतराशे भी कहते हैं इसके लक्सोन के उपचार के लिए भी इस्तमाल की आ जाता है और साथ ही बार-बार पेशाबाने के समझ्चा दूर करने के लिए भी डॉक्टर रिस्टाबलिट का इस्तमाल करते हैं यह हम मुतराशे के आसपास की मास पीशो को आराम करने और मुतर को जमा करने की शमता बढ़ाने में भी मदद करता है इसे भी समश्यावों में डॉक्टर इस टैबलेट का इस्तमाल करते हैं बात करते हैं इस टैबलेट से ओने वाले साइडिपेक की यदि आपको इस टैबलेट में मुझूद कंटेंशी आलर्जी है तो आपको साइडिपेक हो सकते हैं यदि बताएगा इस IDPX महसुस हो तो तुरों डक्टर से संपर करें इस टाबलेट से आपको मतली, उल्टी, मुह सुकना, कब्ज, पेट दर्द, अपचन, धुनली दुरुष्टी, चक्कराना, खासी और थकान यह साइड इपक हो सकते हैं बात करते हैं यह टाबलेट लेने से पएले हमें क्या क्या साउधन या लेनी चाहिए यदि आपको इस टाबलेट में मुझूद कंटेंशी आलर्जी है या फिर कोई साइड इपेक्स महसुस होते हैं तो इस टाबलेट के इस्तमल ना करें यदि आपको इवर मेडिशिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर इंपाम करें ताकि आपको ओड श्याप फिर ड्रग इंट्रेक्शन ना हो यदि इस्टाबलेट के इस्तमल गर्बोती माईला या फिर स्तनपान करने वाली माईला को करना हो तो गानेकलोजिस की सारा जरूर ले उसके बाद इस्टाबलेट के इस्तमल करें यदि आपको हर्ट, लिवर या फिर किरने से जुड़ी कोई भी समझ्या हो तो इस्टाबलेट के इस्तमल डॉक्टर के सला के अनुसार करें यदि आपको गर्ड, प्रोब्लेम यानि की अस्टाबलेट लेने से पहले या फिर बाद में आलकॉल का प्रयोग ना करें बात करते हैं इस्टाबलेट के डोस के बारे में आप अपने समस्या और रेज बता कर इस टैबलेट का डोस आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस चे पूत ले याद रखे दोस्तो हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है इसलिए रोगी की स्तिती रोगी के आईउ और रान्यकारणों के आदार पर इस टैबलेट का डोस अलग हो सकता है इसलिए इस टैबलेट के इस्तमा डॉक्टर के अलग के अनुसर करें दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए और मेडिकल गुरु चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ इबलो का अंदा बाद दिए ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो के नोटिप्रिकेशन मिलती रहे यह है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद